Hello everyone, welcome to your own channel English with Mokshita. और आज हम टेंस की सीरीज में कर रहे हैं future continuous tense. Future continuous tense तो इसकी पहचान क्या है? आपके हिंदी के वाक्यों के अंत में, हिंदी के वाक्यों के अंत में क्या मिलेगा? अब अब देखो, मैंने आपको बताया था कि कोई भी कॉन्टिन्यूअस हो, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी मिलेगी आपको, ठीक है। और आपका जो प्रेजेंट का कॉन्टिन्यूअस था उसकी पहचान क्या थी? रहा है, रहे हैं। पास्ट का जो कॉन्टिन्यूअस है उसकी पहचान क्या थी? रहा था, रहे थे। और फ्यूचर का कॉन्टिन्यूअस है, इसकी पहचान क्या होगी? रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे, रहे होंगे। अब हिंदी में तो हम पहचान लेंगे कि रहा होगा, रहे होंगे, रही होगी, होगा, तो हम पहचान लेंगे कि ये कॉन्टिन्यूअस है। लेकिन अगर हमें इंग्लिश में दिख जाए तो अब कैसे पहचानेंगे? उसके लिए फॉर्मूला है आपका। पहले तो आपको क्या मिलेगा? सब्जेक्ट मिलेगा, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब मिलेगी शैल बी या will be. Shall be या will be में से कोई एक हेल्पिंग वर्ब मिलेगी। उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी मिलेगा और उसके बाद ऑब्जेक्ट मिलेगा। तो आपको पता चल जाएगा कि ये टेंस है आपका फ्यूचर का कॉन्टिन्यूअस टेंस है। Helping verb shall be, will be और वर्ब की first form plus ING. Subject object तो सभी में होते हैं। आपको क्या पहचानना होता है? हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब। अब हम कोई भी सेंटेंस लेते हैं, जैसे राम पढ़ रहा होगा, कि राम पढ़ रहा होगा। अब सब्जेक्ट क्या है? राम। और आपको सिंपल फ्यूचर में आपने सीखा था कि सेल बी का, सेल का यूज क्या किसके साथ होता है? आई और वी के साथ तो लगता है सेल, और बाकी सभी के साथ लगता है विल. तो ऐसे ही इसमें भी आई और वी के साथ लगेगा सेल बी, और बाकी सभी के साथ क्या लगेगा? Will be. अब सब्जेक्ट क्या है? राम। तो राम सब्जेक्ट है, राम के साथ क्या लगेगा? Will be. और क्या है? पढ़ना, तो रीड। और हेल्पिंग वर्ब के साथ क्या लगेगा? आईएनजी, रीडिंग। बस हो गया, ऑब्जेक्ट इसमें है ही नहीं। अगर इसी का हमने नेगेटिव सेंटेंस बनाना है, नेगेटिव सेंटेंस क्या होता है? नकारात्मक, जिसमें नोट का यूज होता है। तो उसमें कैसे बनाएंगे? पहले सब्जेक्ट, फिर सेल नोट बी या will not be, shall not be या will not be, उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी, उसके बाद ऑब्जेक्ट।
उसके बाद ऑब्जेक्ट। तो कैसे लिखेंगे इसको? इसी सिंपल सेंटेंस का अगर हमने नेगेटिव बनाना है तो कैसे बनाएँगे? Ram will not be reading, Ram will not be reading, ये आपका नेगेटिव सेंटेंस हो गया। अब हमने इंटेरोगेटिव सेंटेंस बनाना है। हमने कॉन्टिन्यूअस में ही फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस का इंटेरोगेटिव यानी प्रश्नवाचक सेंटेंस बनाना है, तो कैसे लगाएँगे? हेल्पिंग वो बाहर बाहर आ जाएगी, सेल या विल बाहर, उसके बाद सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद बी, फिर वर्ब की first form plus I N G, उसके बाद ऑब्जेक्ट, और लास्ट में क्या लगेगा? Sign of interrogative. अब इसी का बनाते हैं हम interrogative, will Ram be reading. देखो फर्स्ट लेटर कैपिटल आता है, will capital है डब्लू, लेकिन आर कैपिटल क्यों है? क्योंकि ये प्रॉपर नाउन है। अपने नाउन में समझा है ना, प्रॉपर नाउन का फर्स्ट लेटर हमेशा कैपिटल होता है। अब ये इंटेरोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस कैसे बनाएँगे? इंटेरोगेटिव प्लस नेगेटिव। अगर क्वेश्चन भी पूछा गया हो और मना भी कर रखा हो कि क्या राम नहीं पढ़ रहा होगा, तो उसमें क्या आएगा? शैल या विल बाहर सबसे पहले, उसके बाद सब्जेक्ट, फिर नोट बी, उसके बाद वर्ब की first form plus I N G और लास्ट में ऑब्जेक्ट और साइन ऑफ इंटेरोगेटिव। अब इसी का कैसे बनाएँगे हम इंटेरोगेटिव प्लस नेगेटिव? तो will Ram not be reading, है ना, बिल्कुल इजी, आप आसानी से बना पाओगे और आसानी से पहचान भी पाओगे। अब जैसे मैंने एक सेंटेंस लिख दिया, I shall be playing football, तो आप पहचान पाओगे कि कौन सा कौन सा सेंटेंस है ये। आपको पता है कि शैल बी हेल्पिंग वर्ब है और I N G है, तो ये किसकी पहचान थी? फ्यूचर कॉन्टिन्यूस की। आप आसानी से बता पाओगे कि ये फ्यूचर कॉन्टिन्यूस है। अब मैं बोलूँ इसको कि ये जो अफर्मेटिव सेंटेंस मैंने लिखा है ना, जो सिंपल सेंटेंस में लिखा है, इसी का इंटेरोगेटिव चेंज करो। तो आप इंटेरोगेटिव कैसे चेंज करोगे? आपको इंटेरोगेटिव का पता है कि हेल्पिंग वर्ब बाहर आ जाती है, उसके बाद सब्जेक्ट आता है। तो आपको अगर बोला गया कि इस जो सिंपल सेंटेंस है आपका, ये आप चेंज करो इंटेरोगेटिव में, तो आप चेंज कैसे कर दोगे? पहले सेल लिख दोगे, उसके बाद आई लिख दोगे और बाकी सेम टू सेम लिख दोगे।
ठीक है? प्लेइंग फुटबॉल लिख दिया। और आपको पता है कि जब इंटेरोगेटिव सेंटेंस आता है तो लास्ट में साइन ऑफ़ इंटेरोगेटिव भी आता है, प्रश्नवाचक। Shall I be playing football समझ में आ गया? अब मैं बोल दूँ कि जो ये इंटेरोगेटिव सेंटेंस है, इसका नेगेटिव सेंटेंस बनाओ। अफर्मेटिव में नेगेटिव सेंटेंस बनाओ। तो आपको पता है कि नेगेटिव कैसे बनता है? पहले सब्जेक्ट आता है। सब्जेक्ट क्या है? आई और फिर हेल्पिंग वर्ब सेल और आपको पता है कि हेल्पिंग वर्ब सेल नोट भी लगेगा नेगेटिव में। अगर सिंपल होता तो I cell भी हो जाता। I shall not be playing football. Clear? ये आपका नेगेटिव सेंटेंस हो गया। अगर मैं बोलूँ इसका इंटेरोगेटिव और नेगेटिव दोनों बनाओ तो कैसे बनाओगे आप? Shall I not be playing playing football, है ना? ये बिल्कुल इजी साइन ऑफ़ इंटेरोगेटिव। तो आपने ऐसे ऐसे प्रैक्टिस करनी है, सेंटेंस बनाने हैं। अगर आपने स्क्रीनशॉट लेना है तो आप ले सकते हो। Thank you.